नमस्कार साथियों शिवानी तिवारी मनोर्मा यदुवंशी नगमा शेख मंजीत मौर्य कीरती राना रिंकु शिहिंग लच्मी चिकन चंगे जी राम रख रखा है पता ना कैसे कैसे नाम रख रखे हैं नगमा उत्तम चत्रवेदी प्रणाम मेरे भाई आदित्य सभी प्यारे साती एक बार जल फादिति इशनेह सूरज सचिन आदिती रूबिशिहिंग सचिन संतोष्कीरती सभी प्यारे साती आजाओ बहूत बढ़िया तनरंथ पायल अखिल मौनू शिवानी चित्रा बहुत बढ़िया बहुत संधार कपल लरी रिज्वान बहुत बढ़िया, बहुत संदार, बहुत बहतर, बहुत बहतर इजवान, सभी प्यारे साथी आजाओ, जल्दी जल्दी से, और प्रारंभ करें शैसन को, सैसन क्या है कि आज की क्लास में 27 प्रैक्टिस सेट है और प्यारे साथी आप लोग ना बहुत अच्छी तरीके से सीधा सीधा ना चीजों को समझने पर पॉइंट करना और अपना अपना स्कोर बताते चलना कि आप कितना कर पा रहे हैं सही है तर आज एक नई लोग में है आप या नई लोग नहीं है ये दोई लोग है मेरे पास में कभी-कभी दूसरी दिखे है कभी-कभी ये दिखे है तीसरी लोग कभी नहीं बनाई है दो लोग की ही चलती रहती है तुम कहोगे ठीक नहीं लग रही है तो कोई बात नहीं है इसे बदल लेंगे हैं वैसा उम्मीद कर रहा हूं बड़ी हला करी होगी है ना चलो बहुत बड़िया बहुत सांदार पहला सवाल देखो क्या कह रहा है पहला सवाल आज की क्लास का सवाल क्या कहता है सवाल कहता है किसी निश्चित कूट भासा में feel at home को इतना लिखा जाता ह चैकदा लेंडरी को इतना लिखा जाता है आगे कह रहा है कि ओपन दा डूर को इतना लिखा जाता है तो काइट इस फिलाईंग को कितना लिखा जाएं सभी प्यारे साथी एक बार देहान से देखो काइट कहां आया है काइट यहां पर कहीं भी नहीं है काइट यहां भी न नहां नहीं है किसी लाइन में दा यहां पर है इस लाइन में दूसरी वाली में और तीसरी में भी दा है तो दा का कोड होगा जो दूसरी और तीसरी लाइन में कॉमन होगा कॉमन के साथ ही कॉमन चीजें चलती हैं तो मैंने आप लोगों से कहा पांच तीन साथ चार तीन चार में तीन नंबर common है तो इसका मतलब यह हुआ कि दा का कोड कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा ता का कोड कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा आगे द्यान से समझते हैं तो काइट का कोड कितना है काइट देखो feel at home काइट नहीं है इसमें काइट नहीं है और इसमें भी काइट नहीं है तो काइट भी नहीं है इज का कोड देखते हैं इसमें इज नहीं है इसमें इज नहीं है तो इज भी नहीं है फ्लाइंग देख लो फ्लाइंग यहां भी नहीं है यहां भी नहीं है यहां भी नहीं है तो बच्चे क्या क करूं दिहान देना तीन तो होगा इसमें भी तीन है इसमें भी तीन है इसमें भी तीन है इसमें भी तीन है तीन कोड किसका हो जाएगा दा का कोड तीन हो जाएगा यह पहली बात है अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि जो काइट इस फ्लाइंग एक नए सब्द है मैं नए सब मैं कहां से लाओं तो प्यारे साथी दिहान से समझो दिहान से समझो कि मैं नए सब्द कहां से लाओं तो जब मैं नए सब्द ला रहा हूँगा तो प्यारे साथी यहां पर किस तरीके से ला रहा हूँगा कोई भी लॉजिक आप लोग बता सकते हैं क्या है तो यहां पर अगर ये लॉजिक लग रहा हुता ना जो मैंने बताया है तो यहां पर ये लॉजिक मैं यही कहता कि प्यारी साती केवल एक जगे नया सब्दा सकता था हर स्थान पर तो नहीं आ सकता था तो इसका मतलब ये जो हमने लॉजिक लगाया ये पे फेल हो गया और बच्चे इसमें कोई सक नहीं है कि पहले तो मुझे यही लॉजिक लगाना पड़ेगा अब देखते हैं अब क्या लॉजिक लगा हुआ है सबसे पहले अब एक चीज देखो फील में कितने लेटर है एक दो तीन चार तो यह चार लिख रहा है एक में एक दो तो यह दो लिख रहा है होम में चार तो यह चार है यहाँ पर एक दो तीन चार पांच लेटर है एक दो तीन चार पांच है एक दो तीन चार पांच है साथ साथ लेटर है सेम यहाँ पर open में 4 हैं दा में 3 हैं दोर में 4 हैं तो यहाँ पर दा में कितने letter होंगे 3 letter होंगे kite में 4 letter है edge में 2 letter है और flying में 3 और 3 6 letter है तो जबाब आएगा 3, 4, 2, 6 option number 2 right जबाब है सभी प्यारे साती एक बार सच बताओ आप लोगों ने ये question मैं जब पहले logic को लगा रहा था logic नहीं लगा था logic फिर हम दूसरे पर आए लेकिन मैं जब पहला logic लगा रहा था ताब आप इस logic को लगा रहे थे वो लोग कौन कौन हैं जिनका पहले ही ये answer clear हो गया था कि भाया जी हम तो पहले ही बहुत बड़ी है आप सभी के लिए शुब कामना आएं इसी तरीके से आप लोग महनत करते रहो अगला question द्यान से समझो क्या है अगला question यहाँ पर कहता है कि 3-2 का संबंद 35 से है किरा एक 4 का संबंद 65 से है तो सबसे पहली बात है कि 3 और 2 का relation 35 से किस परकार से है क्या कारण है क्या रीजन है वो बताना है एक 4 का संबंद 65 से जो है वो क्या कारण है किस रीजन से है वो चीज बतानी है तो दिहान देना मेरी बात पे मैंने क्या कहा मैंने कहा सबसे पहले यह जो 3 है अगर मैं 3 का भी क्यूब कर दूँ और दो का भी क्यूब कर दूँ तो तीन का क्यूब होता है 27 और दो का क्यूब होता है 8 तो 27 और 8 ये 35 बनता है उसी परकार एक का क्यूब कर दो 1 आएगा चार का क्यूब कर दो 64 आएगा 64 और एक कितना हो जाएगा 65 और ये 65 है प्यारे साथी कहने का मतलब ये है कुछ इस प्रकार से है कि चीजों का cube किया गया है और direct value निकाल दी गई है बोलेंगे सभी साथी बात clear है सभी साथी बोलेंगे एक बार बात clear है ऐसा case option पर हो रहा है पहला option कहता है 6 का cube 216 होता है 8 का cube 512 होता है जोड के देखो क्या ये 224 बनेगा मेरे भाई जोडने ही जरूती रही है ये 224 जो है ये तो 500 बारे से खुद बहुत छोटा है तो ये तो हो गया पहला option गलत दूसरा 3 का cube कितना है 27 है दो का cube कितना है 8 है 27 और 8 तो 35 होता है ये 31 है तो दूसरा option भी गलत है दूसरा भी गलत हो गया तीसरा कहरा है 7 का cube कितना है 343 है 343 दो का cube कितना है 8 है 343 और 8 कितना है 351 ये कितना है 351 तो मैं बोलूँगा option नमबर 3 सही जबाब है सभी प्यारे साथी एक बार बताओ क्या बात यहां तक समझ में आई है सभी प्यारे साथी एक बार बोल दो क्या यहां तक की बातें आप सभी को समझ में आई है किलियर हुई है बोलो एक बार बात यहां तक किलियर है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया आगे चलें विनोध कह रहा है कोई गल्स अयुध्या से है क्या हाँ मैं हूँ अध्या से बताओ क्या चाहते हैं आप मुझे से बात करिए क्या बात है आपको मुझे बताईए ना आप पढ़ने की बात सीखला है मेरे लाढ़ ले मेरे दोस्त कैसे करके मानेगा कैसे करके मानेगा पढ़ ले मेरे भाई बिनोध पढ़ ले मेरे भाई नहीं तो फिर अगले पेपर में तू बिनोध बन जाएगा ध्यान रखिए मेरे दोस्त बिनोध पढ़ ले नहीं अगले पेपर में खुद बिनोद बन जाएगा इस वात है विसेज ध्यान रखिए आगे समझो ध्यान से सवाल को ध्यान से समझो सबसे पहले 29 और 33 का अंतर निकालो कितना है? 4 है 33 और इसका अंतर क्या होगा? वो चीज हमें समझ के चलनी है प्यारे साथी ध्यान से समझने के आवसकता है कि यहां पर 113 है और यहां 379 है तो डिफरेंस कहीं न कहीं बहुत जादा बन रहा होगा डिफरेंस बहुत जादा बन रहा होगा तो यहां पर चीजों को चेक करो कि यह 2 का वर्ग है 2 का वर्ग है 4 अब अगर ये दो का वर्ग है चार तो मैं तीन का वर्ग निकालूं तीन का वर्ग यानि नौ निकालूं तो 33 और 42 ऑप्सन में नहीं है और अगर मैं चार का वर्ग निकालूं तो चार का वर्ग कितना होता है 16, 33 और 16 कितना हो जाता है गलत जबाब है वो चीज मैं अभी नहीं कह पाऊंगा क्योंकि मैं आगे ये कहूंगा कि अगर यहाँ दो का वर् Of C네요d तो यहाँ पर अठ का वर्र आना चाहिए क्योंकि दो का दुगना चार चार का दुगना आठ और आठ का वर्र केतना होता है 64 एक बार आप लोग 64 में 49 जोड के चेक करो क्या 113 है आ रहा है अगर आ रहा है तो आपने बिल्कुल सही किया है बात आ रही है समझ में तो मैंने कहा 9, 4, 13 है का 3 हसल 1, 4, 6, 10 और 11 है 113 है यहाँ पर डिफरेंस देख लो एक बार यहाँ पर अगर 8 का वर्ग है तो 8 का दुगना 6 ले का वर्ग होना चाहिए यहाँ पर डिफरेंस निकाल के चेक कर लेना इतना ही आएगा तो बच्चे आंसर क्या बन जाएगा 49, option number 2, correct आंसर बन जाएगा, सभी प्यारे साती बोलो क्या बात एक दम clear है सभी प्यारे साती बोलो क्या बात clear हुई है समझ में आई है next question देहान से समझो sequence लगाना है next question आपके सामने sequence लगाना है सभी साती और सभी भाई बहन एक बार बहुत प्यार से question को समझाएंगे question क्या है आप लोग भी ना, आप लोग भी लालची हो फिर कहां से आगे थे 500 लोग इसका मतलब यह है कि इंतजाम तो तुम पहे आदमी का इंतजाम तो है तुम पहे लेकिन मामला यह है कि अपने जब तुम्हें अपने फाइदा की बात दिखें ना जब ही निकालो तुरुप के एक खाए उस दिन मैंने कही भाई तुम 500 बच्चे लाइब करके दिखाओ तो मैं तुम्हें गिफ्ट दूँगा भाई सब 10 मिनट में 500 बाला लगाईगे कलास में 500 छोड़ो 600 आई गई क्योंकि उस दिन तुम्हें पताई कि भाईया मतलब का खेल है और आज मैं और दिन कहूं फिर ना करो तो मैं बाल करने फिर ना बोलाओ तो इसका मतलब फिर यह है कि तुम लोग मतलब तुम लोग ना बड़े नटका नहां से हो गए हो कल दिया जा जाओ तो मैंने क्या कहा के आई एन तो हर स्थान पर कॉमन है काट दो के आई एन हर स्थान पर कॉमन है तो इसे मैं प्रतेग स्थान से हटा दूँगा आगे जी कितने पर है साथ पर एस कितने पर है उन्निस पर जी साथ पर जी साथ पर और जी कितने पर साथ सभी प्यारे साथी द्यान देना यहाँ पर अगर मैं देहान से देखता हूँ तो 19 तो लाश्ट में जाएगा सात वाल आ जाओ जी L कितने पर है बारहे पर और S कितने पर है 19 पर L बारहे पर और D 4 पर तो पहले 4 वाला है तीसरा पॉइंट आएगा उसके बाद बारहे वालों में तुलना होगी है न बारहे वालों में तुलना होगी तो यहाँ पर ध्यान से समझना यहाँ पर 3 से सुरू है बारहे वालों में तुलना कर लो L से L खतम E 5 पर Y 25 पर तो पहले 5 आएगा यानि 3 के बाद 1 आएगा फिर 25 यानि की 5 आएगा फिर प्यारे साथी दो नमबर आएगा जिसका पॉइंट हम बात कर रहे थे और लाश्ट में तो 4 थाई आपको पता ही है 31,524 कहा है 31,524 31,524 option नमबर B पर है 31,524 option नमबर B पर है सभी प्यारे साथी बोलो एक बार बात आई है समझ में सभी प्यारे साथी एक बार बोलो क्या बात समझ में आई है सभी बोलो एक बात बात क्लियर हो रही है बताएंगे एक बार क्या कहानी इतनी सी क्लियर है समझ में आई है सभी प्यारे साती बोलेंगे बहुत बढ़िया, बहुत सांदार थमसप हैं सभी के, बिल्कुल क्लियर कहानी है next question आपके समक्ष आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, सवाल बहुत सांदार है, दिहान से समझ के करना, किराई कि सभी टमाटर मटर है, आजाओ भई सबजी बनाते थोड़ी दिर सभी टमाटर, टमाटर ले लो मटर भी फिरी में ले लो सभी टमाटर मटर है, आजाओ जल्दी से देखो, मैंने क्या कहा, सभी टमाटर मटर है चलो ठीक है, किराई कि कुछ मटर आलू है तो कुछ मटर का थोड़ा सा भाग आलू में ले लेते हैं मटर कुछ क्या हो गए आलू हो गए ठीक है और कह रहा है सभी आलू फल है तो आलू किसके अंदर है आलू फल के अंदर है क्योंकि उसने खुद बोला है कि सभी आलू फल है सभी आलू फल है सवाल क्या कर रहा है सवाल कर रहा है क्रिशन कुमार पांडे हाई मेरा ब्रेक अप हो गया है बेटा मैं सही बता रहा हूँ इस चौच को बंद कर ले नहीं तो देखे क्लास दुबारा देखने लाइक नहीं छोड़ूगा द्यान रखना बेटा एक आदिमी की वज़े से पूरी क्लास डिस्टर्ब होती है इस बत का विसेज ध्यान रखा करो और दूसरी चीज़े ध्यान रखा करो कि इस क्लास में बहने भी मौझूद होती है और ये बहने हम पर पूरे विस्वास के साथ इस क्लास में आती है प्यारे साथी मैं हाथ जोड़के अंतिम बार आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूं आप पढ़ाई की बाते करो तो ज्यादा बहतर है तो ज्यादा बहतर है यहाँ पर क्लास में किसी भी प्रकार की बत्तमीजी करने का बेटा एक थोड़ी देर रुख जाई यह बस एक स बच्चे नहीं चाहिए यहाँ अपने संसकार दिखाने कि आवसकता नहीं है एक मिनलों यह पर आजा जल्दी एक तो इस जी तुरण्त की तुरंद्ट नीचे कर और हर कर विनोद नाम से होगी कमेंट कर इसे तुरंत की तुरंत एकदम पर्मायट ब्लोक करते यह पर्मायनट ब्लोक करते कि ऐसे य। और जो भी कोई कलासम विस्सल ध्यान रखलिस तरीके से कोई दुन क्रश्ण कुमार पंडे हैं एक और और diva बना दिया इस बार अपर ही बना है इस बार च्रैक्ष्णकुमार विल्कुल तुम ने लगानल नहीं नएक्ष्ट आया कि उसलाता है तुम्हें चेंडर को यहाँ पर देख या करा है कोच्छ टमाट्र को तिमने मेरा प्यार कई रूप देखा है तो तुमने यह नहीं देखा कि जो बत्तमीजी करने वाले बच्चे होते हैं, उनको सबक भी सिखाया जाता है, पढ़ाई की बात कर लो, पढ़ाई की सवाल कराई कि कुछ टमाटर आलू है तो ये टमाटर आलू का तो छेतरी नहीं मिल रहा है आपस में चीजें मिल ही नहीं रही है इसका मतलब पहला बाला गलत है कुछ फल आलू है तो बच्चे ये जो फल है फल बाहर से आलू की तरह आ रहा है बेलू कुछ फल आलू है तो इसका मतलब दूसरा बाला सही है और करा कुछ मटर फल है तो ये कुछ मटर फल है मटर का सरकल फल के सरकल से मिला हुआ है तो इसका मतलब मतर भी फल है तो answer तीसरा भी सही है answer आएगा केवल केवल और केवल क्या only second और third follow option number 2 only conclusion second and third follow यानि दूसरा और तीसरा निसकर्स अनुसरन करता है सभी प्यारे साती यहां तक बता दो बात आई है समझ में आगे बढ़ जाते हैं next question पर प्यारे साती दिहान से देखो कि यह question क्या रहने वाला है जल्दी से एक बार question का screenshot लीजिए paper cutting and folding का question है और मुझे comment section में जल्दी से बताना कि इसका answer क्या होने वाला है छटा question आज की class का homework रहेगा तो सभी प्यारे सातियों को इसका answer बताना है कि कितना answer रहने वाला है ठीक है next अगला सवाल सभी प्यारे साती इस question को दिहान से देखो और बताओ answer क्या है बताओ भई जल्दी से चलो भई देखो बहुत बढ़िया सभी ए आर है तो मैंने कहा ए जितने भी ए है वो सभी के सभी ए कौन है आर है सभी आर सी है तो सभी आर कौन है सभी आर सी है पहला निसकर्स क्या कह रहा है पहला निसकर्स क्या कह रहा है सवाल यहाँ पर कहता है कि सभी C A है भाईया सभी बोलकर C यहाँ A आ है तो C बाहर है A अंदर है बाहर से अंदर क्यों वैल्यू जबाती है सभी सब्द जुड़ा होता है तो वो वैल्यू गलत होती है दूसरा है कुछ R A है तो कुछ बोलकर R बाहर है A अंदर है तो बाहर से अंदर R A है R बोलकर बाहर से अंदर आ रहा है तो इसका मतलब ये भी सही है तीज़रा करा है कोई C R नहीं है बचे मैं दोबारा से बता देता हूं कि कभी भी दिहान रखना जब कथन हमारे पास positive होते है मैंने ये बात आपको कई बार बताई भी है कि जब हमारे पास कथन positive होते है तो positive ही निसकर्स बनता है negative नहीं बनता है तो तीसरा वाला गलत है answer आएगा केवल second अनुसरन करता है और इसमें तो ऐसी कोई बात है नहीं option गलत आ रहें क्या बचे नहीं ये तो तीसरा वाला सही है ही नहीं है तो ये कैसे हो सकता है एक बार question को मैं खुद से भी चेक कर लेता हूँ answer आएगा मेरे प्यारे साथी second कैसे follow कर देगा सभी C A है सभी A R है सभी R सभी A R है सभी R C है सभी C एक मिनट एक मिनट सभी C बचे इसमें पूरी बात लिखी नहीं गई सभी C A है लिख लो सभी C A है तो भी गलत है तो भी गलत है तो इसका मतलब answer आएगा निसकर्स first अनुसराड करता है प्यारे साथी मैं आपर पाँचवां option लिख रहा हूँ पाँचवां option लिख रहा हूँ की only only second follow only second follow बात आई है समझ में सभी प्यारे साथी बोलो क्या बात समझ में आई है बहुत बढ़िया हाँ बिलकुल first point गलत है क्योंकि इसने बोला है सभी C A है सभी C A है तो भीया सभी C बाहर है A अंदर है तो गलत है अगर यहां पर यह होता कि सभी A C है A अंदर होता C बाहर तो सभी था अभी यह गलत है सभी है बहुत बढ़िया आगे चले आगे बढ़ जाते हैं अगले सवाल की ओर और देखते हैं इसका जबाब क्या है सभी प्यारे साती एक बार देहान से समझो इसका जबाब क्या है A गुडा B का रथ है A B का पिता है A माइनस B का रथ है A B की माता है A भाग B का रथ है A B का भाई है तो निमलिकित में से कौन सा वेंजक निरूपित करता है कि P R का पिता है कि रहे पी आर का पिता है, सही है, पी आर का पिता है, तो पहला कि रहे पी गुडा क्यूँ, गुडा ये रहा, ए गुडा भी ए बी का पिता है, तो पी गुडा क्यूँ का मतलब है, पी क्यूँ का पिता है, पी पिता है तो पिलस, किसका पिता है, क्यूँ का तो क्यूँ को य किसका भाई होगा आर का भाई होगा सवाल कराए कि पी आर का पिता है किसके अनुसार तो जो मैंने पहला वाला डाइग्राम बनाया है एक बार दिहान देना जो पहला वाला डाइग्राम बनाया है कि पी आर का पिता है आर के भाई का पिता आर का भी तो पिता है बात आई है स सही है संगीता थैंक्यू Every Much गुडिया बहुत बहुत धन्यवाद आपका ठीक का आपका answer यही है, 7 की 7 थमसब जरूर कर दिया करो, अगर आपका answer सेम हुआ कर, जरूर बता दिया करो के हाँ जी, मेरा answer यही है, next, अगला सवाल series का सवाल है M 13 नंवर पर है, K 11 पर है, I 9 पर है 13 मैं से दो गए, 11 11 मैं से दो गए, 9 9 में से 2 गए तो 7 और 7 पर क्या आएगा 7 पर G आएगा यहां देखो B, C, D, E आएगा उसके बाद F लिखा हुआ है यहां देखो T से पहला S, S से पहला R, R से पहला Q और Q से पहला P आएगा तो आगे समझने की जरुत करना N 14 पर, P 16 पर, R 18 पर अब 20 नंबर पर कौन आएगा, T आएगा तो G, E, Q, T आएगा G, E, Q, T का मतलब है पहला आंसर सही है क्या बोलेंगे, पहला आंसर सही है बहुत बढ़िया, 400 लोग क्लास देख रहे हैं 200 लोग उने लाइक किया है अपने आप समझ जाओ कि आखिर क्या कर रहे हैं आप लोग है, चलो, ठीक है Next question आजाओ आज की क्लास का, ये complete समझ में आया की नहीं, मैं दोबारा से यहां एक बात इसपश्ट करूँगा पहले पहले letter में आपको पहले define करना है कि value कितने आधार पर बढ़ रही है, जिस को जिस आधार पर value बढ़ेंगी उसी आधार पर आपको concept बढ़ाने, ठीक है, अगला सवाल आजाओ चार पंद्रे पर दोनों सुईयों के बीच कितने degree का कौन बनेगा देहान से समझना, चार पंद्रे पर दोनों सुईयों के बीच कितने degree का कौन बनेगा बाबू, बहुत बढ़िया, नीचे कमेंट करो तो मैंने इसका formula लिखवा रखा है, बहुत सांदार तरीके से, रिशू, चक्रवरती भई, बिल्कुल, बिल्कुल भई, मैंने आप लोगों को, सायद इसका मतलब यह है, कि आप Friday वाली class में मौझूद नहीं थी मैंने Friday को सारी चीज़े clear कर दी थी, मैंने बता दिया था कि इस बार ये 4 घंटे वाली class नहीं होगी, मैंने मना अखर दिया था Friday को, ठीक है formula क्या बता रखा है 60H difference 11M upon 2, इसका formula होता है cosis करो solve करनेगे तो यह आएगा 60H का मतलब 60 गुड़ा 4, H का मतलब 4, 11 है मैं कर दो 15 है की गुड़ा, और भाग कितने से दे दो, 2 से 64, 240 11 है, 15 हैं कितना होता है 165, कितने से भाग दे दूँगा, 2 से तो 10 मैं से 5 गई तो 5 13 मैं से 6 गई 7 और यह कितना आ गया यहां पर कितना आ गया, कुछ ही भी नहीं आया वही 5, 5, 10 की 0 हसले 7, 6, 3, 1, 4 हसले 1 और 1, 2 और यह आएगा, 75 बटे 2 का मतलब होता है, 37 37.5 राइट आंसर हो जाएगा सब का आंसर सही है 37.5 सब का आंसर सही है अलग ही खुसी होती है जब आप लोगों का आंसर बिल्कुल सेम निकल के आता है साड़े 7 डिगरी पर बता वुजलडी से कितना आंसर आएगा तो मुझे पता है साथ में कितने की गुणा, 7 की गुणा डिफरेंस 11 में कितने की गुणा 30 की गुड़ा, बहाग कितने से दूँगा 2 से, 60, 70 420, 11 है 30 हैं, 330, बटे कितना 2, 420 और 330 का अंतर 90 है बटे कितना 2, आंसर कितना 45 डिगरी, बोलो बात समझ में आई की नहीं, सभी प्यारे साथी बोलो बात समझ में आई की नहीं, कुछ भी नहीं होता है बहुत आराम से अंसर दे सकते हैं प्रीति या दब का अंसर सबसे पहले यह 45 डिगरी वाले का उसके बाद दूसरे नंबर पर मौनु का अंसर है और तीसरे पर समरीन जहान का अंसर है, उसके बाद नीतु का, फिर मनू का, फिर अमर का, फिर आलशा खान का इस परकार से यह answer आई है प्यारे साथी इस परकार से आपके यह answer आए है जो answer मैंने यहाँ पर बताये है ठीक है, next अगला स्वाल चागू का संबंद है काटना से कल्चुल का संबंद किस से है बच्चे कल्छुब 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 बिल्कुल हर वक्त रसगलन में रहते दीखो भाई साथ सब के आंसर सही है भाई हद कर दी यार एक भी गलत नहीं है कल्च हुआ मतलब परोश नहीं आ रहा सब का आंसर रे वाँ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया तुमने इस बार आंसर भी भर भर का परोसा आए बहुत सांदार जबरदस जिन्दाबाद आगे बढ़ जाते हैं अगले सवाल पर क्वेस्चन कह रहा है कि इसमें कितने कौण है कौण बताओ जल्दी सबी प्यारे साथी आंसर बताओ क्या हो जाएगा इस सवाल का आंसर जब तुमसे ऐसा सवाल पूछे ना कि ऐसी आकरती में तरभुज कितने होंगे तो क्या करना है वो सुनो इनकी ना ऐसे नंबरिंग कर लो नंबरिंग कैसे एक नंबर दो नंबर तीन नंबर चार नंबर पांच नंबर कितने खाने ये पांच है देखो 125 बता रहें रहे ना माने गा 125 आएगा इस का आंसर रुग जा थोड़ी दिर 126 बता रहें 128 बता रहें तो इनकी पांस तक नंबर कर लो एक दो तीन चार पांच यह ऐसे गिन तब भी पांच ही कर सकता हूं और ऐसे इधर बीगिन सकता हूं यह बराबर बराबर ही बैठींगे पिर क्या करना है एक के सामने डायरेक्ट एक लिख लो 1 के सामने direct 1 लिख लो उसके बाद cross में 1 के सामने क्या है 2 तो 1 और 2 कितना है 3 3 के cross में क्या है 3 और 3 6 जोडते जाना है 6 के cross में बेचे 4 तो 6 और 4 10 10 के नीचे cross में 5 तो 10 और 5 पंधर है जोड़ना इह कितना हो गया 15, 10, 25, 6 यह वाला जोड़ना इधर वाला 15-10-25-31-34-35 लेकिन 35 अभी सही जवाब नहीं है 35 अब क्या करना है अब नीचे से उपर की ओर चलो और जो एक पॉइंट है उसे हटा कर देखो जैसे मैं 35 से उपर चला मतलब योगफल 35 आ गया अब उपर जा रहा हूं सबसे पहले क्या मिला पंदर है जो पंदर है मिला है उसे छोड़ दो इसे काट दो पंदर है को काट दो फिर क्या मिला 10 इस पर राइट लगा दो फिर क्या मिला 3 इस पर राइट लगा दो फिर क्या मिला 1 इसे काट दो पहने का मतलब यह है कि नीचे से उपर की ओर चलो और एक पॉइंट को पहल और 3-13, 35 में तेर है और जोड़ Dao, 35 और तेर है, 48 आंसर हो जाएगा 48問 का सही जवाब आ जाएगा, 48 hairs question का सही जभाब आ जाएगा 48, एक बार देख लो question मैंने कैसे किया है, और अगर ये समझ में आ जाएकी question मैंने कैसे किया है तो प्यारे गुड़ा मुझे कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का अंसर जरूर बता देना कि इस क्वेश्चन का सही जबाब क्या है जो क्वेश्चन में अब बना रहा है जो क्वेश्चन में ने अब यहां पर बनाया है इसका सही जवाब क्या है ये आप लोगों को ही बताना है सही है? बहुत बढ़ी आप ये क्वेश्चन का अंसर बताओ आप लोग जल्दी से क्या होने वाला है जल्दी से बताओ थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन कर देता हूं क्या हो जाएगा कुछ नहीं करना है एक दो तीन चार खाने कितने हैं एक दो तीन चार एक के सामने एक एक क्रोस में एक और दो तीन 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 और तीन च्छे च्छे क्रोस में च्छे च्छार दस दस च्छे सोले तिन उनने सोरेगे बीस पहला वाला कटेगा अगले पर राइ राइट कहा है छे पर और एक पर छे और एक साथ साथ पर क्या आता है बीस और साथ 27 यही आने सरे ठीक है सब ही प्यारे साथी बोलो क्या question एकदम perfect तरीके से clear है समझ में आया है next question आजाओ आज की class का अगला सबाल कह रहा है कि चार अक्षर सम्मूदी है यह चार option है इनमें तीन ऐसे हैं जिनमें आपस में समानता है एक ऐसा है जो सबसे अलग है जो सबसे अलग है वही बताना है कि वो कौन है तो देखो ध्यान से last के 2 को देखो यहाँ E कितने पर है बीच बाला E 5 पर last बाला D 4 पर यानि 5 से 4 एक कम हुआ है यहाँ K कितना है 11 है I कितना है 9 तो 11 से 9 यानि 2 कम हुआ है Q 17 पर O 15 पर यानि 17 से 15 दो कम है W 23 पर U 21 पर 23 से 21 दो कम है तो answer आईगा पहला option यानि 5 से 4 हुआ है सही है बहुत बढ़िया बहुत सांदर बहुत बहतर गजब पूजा कुमारी थैंक यू भहिया जी पहले मेरे से नहीं होते थे आज अच्छे से समझ आ गया बहुत बढ़िया पूजा बहुत हर चीज समझ में आएगी और इसका स्रेय मुझे नहीं जाता कि भहिया मैं तुम्हें बहुत अच्छा समझा पा रहा हूँ भहिया स्रेय हम दोनों को जाता है असा यह मुझे भी नहीं जाता अब तुम यह कह दो कि सारा स्रेय मैं तुमको दूँगा इतना भी पागल लाओ मैं थोड़ा बहुत अपने पास भी रखूँगा मतलब यह है कहने का कि तुम लोग जो सीख पाते हो उसमें हम दोनों की महनत है मैं यह नहीं कहूँगा मैं अपने आप ही नहीं लूँगा सारी का सारा क्रेडिट के भहिया मैं भलाओं मैं ये भी नहीं कहूँगा कि तुम ही बैस्ट हो भाईया मैं कहूँगा हम भी बैस्ट हैं तुम भी बैस्ट हैं और मिल जाते हैं तो बहुत ही बैस्ट है भाईया next question पर आजाओ आज की class का अगला सवाद दिहान से समझ के बता दो इसका answer क्या है दिखा दो भाईया question साब से सभी प्यारे साती एक बार question को दिहान से समझने की कोसिस करो कि इस question का सही जबाब क्या होगा जिस question को आप बोलोगे मैं उसी चेक करके दिखा दूँगा पहला option कहरा कि दिये गए दो चिन्हों को आपस में परस पर बदलने पर निमलिकित में से कौन सा समीकरण सही नहीं हो क्यारा कौन सा समीकरण सही नहीं है दुनिया पूछती है कि कौन सा समीकरण सही है और हम यहाँ पूछ रहे हैं कौन सा समीकरण सही नहीं है क्योंकि बच्चे question आपसे पूछे की कौन सही है तो भी और कौन पूछे की तौन नहीं है तो भी आपको जबाब हर एक चाहिए जैसे पहला बाला है बार है किया रहा है माइनस और भाग बदल दो तो माइनस के स्थान पर भाग बना दो और भाग के स्थान पर माइनस बना दो तो बारह में चार से भाग दिया तो तीन बार गया, पिलस कितना ग्यार है, ग्यार है तिया 33 डायरेक्ट लिख लो और माइनस आठ, तो यह 33 और तीन 36 में से आठ गई तो 28 आ गया, और यह क्या है 28 है, जो जो समय के यूं मत कर दियों, जी पहला सही हो गया, देखो ए आंसर कर तो मैं तो करूँगा तुमारी पिटाई है, और जो बहने तुमारी पिटाई नहीं कर सकता, क्योंकि तुम साक्षात लच्छमियों हमारे लिए, हमारी बहने हैं, तुमारी पिटाई नहीं कर सकता, पर तुमारी सिकायत कर दूँगा किसी दिन, जब तुमने किसी, मतलब तो करूं कहां और कोई बात नहीं है फिर मैं तुमसे बोलना बंद करते हैं तुम ही दिखाने जानो हम ना दिखा सकें देखो ध्यान से यहां सवाल पर क्या कह रहा है यह जो 28 तुमने सही कर लिया करऊ कि 28 कि 78 गलत है सवाल है पूरा पढ़िए करो सवाल द्रोल कोनसा ne नहीं होगा, और तुमनें जो और उसcert सर ठोक दिया है, वहिया रूखो जरा, ये समझोगी ये गलत है, क्योंकि ये सही है इसलिए गलत है, पर उसे तो गलत चाहिएं, दूसरा चेक partner करो, यहां पर भी माइनस भगबदलो, माइनस के अश्ठान पर भाग और भाग के असतान पर माइनस तो यह क्या आएगा चेक कर लेते हैं तो यह आएगा बीस गोड़ा आठ में चार से भाग दो बार माइनस दो पिलस साथ बीस दो नहीं चालिस माइनस दो पिलस साथ पिलस के कौन है चालिस साथ 47 में से दो गए तो यार 45 आनी चाहिए यह पर यह 50 है तो यही गलत ह है option number 2 सही है क्योंकि उसने यही पूछा है कि गलत कौन है सभी बताओ मुझे एक बार बात आई है सभी प्यारे साथी एक बार बता दो क्या बात समझ में आई है कहानी समझ में आई है option NO2 की अगला सबाल आ आ जाओ आज की उसका मुर्गी का समझ हैदड़्डा बेटा यह दड़्डा लिखी धिया है कैई जगह δबड़ा भी बोल दया जाये काई जगह दड़्ड़ा भी बोल देते हैं किई जगह एक्शल में होता क्या है कि जो मुर्गी होती है बच्चे जो मुर्गी होती है वो अपने दबडे में मुर्गी जहां रहती है ना तुमने देखा होगा बहुत साई लोग मुर्गी रखते हैं मुर्गी पालन करते हैं तो जिसमें वो रहती है ना उसे दबड़ा कह देते हैं तो उसी परकार से मधुमक्षी कहां रहती है छत्ता में रहती है ऑप्सन नमबर दो सही है आंसर क्या है ऑप्सन नमबर दो राइट जबाब है सही है भई, बहुत बढ़िया चलो बहुत सुन्दर सभी का आंसर सही है नेक्स्ट क्वेश्चन आजाओ सवाल को देखो दिहान से क्या कहा है बहुत बढ़िया, बहुत संदर बताओ भई सवाल कह रहा है E A G E R को इतना लिख रहा है गर्ल्स को इतना लिख रहा है तो दिहान से समझो इस का अंसर क्या है इशू को कितना लिखा जाएगा इशू को कितना लिखा जाएगा देहान से समझना तो देहान देने लाइक बात क्या है एक बार देहान से समझो यहाँ पर मैं समझ पा रहा हूँ को जो E A है उसे तो A E बना दिया है जो G है उसमें प्लस 1 करके H बना दिया है और जो ER है उसे अपोजिट करके RE बना दिया गया है समझ में आई है तो दिहान से समझना कि आगे क्या होगा एक बार दिहान से समझने ही कोसिस करना देखो भई मैंने कहा जो GI है उसका बदल के IG कर दो R में प्लस 1 कर दो R प्लस 1 S और जो L S है उसका बदल कर SL कर दो यानि सीधा सा कॉंसेट है पहले दो लैटरों के स्थान इस्थानांत्रित हुए है बीलकुल बीच वाला प्लस 1 हुआ है और लास्ट के दो भी इस्थानांत्रित हुए है तो यहाँ पर समझो I, S का क्या हो जाएगा S, I, S में प्लस वन कर दो तो S का T हो जाएगा और U और E है तो यह E और U हो जाएगा यानि S, I, T, E, U S, I, T, E, U option number 3 सही जबाब हो जाएगा सही जबाब हो जाएगा next question आजाओ सभी प्यारे साथी बताओ एक बार इस question का right जबाब क्या होगा right जबाब क्या होगा जल्दी से बताओ सवाल कह रहा है which one of the following equations will not be correct on interchanging the two positions sign सभी प्यारे साथी question को दिहान से समझो बताओ जल्दी से इसका अंसर knowledge way बेटा फिर आप बाद में चेक कर लेंगे चौधे को 14 को क्या चेक करना है 14 में क्या दिक्कत है 14 को क्या दिक्कत है 14 में क्या दिक्कत है फिर से कर लेंगे चलो कोई बात नहीं दिहान से समझो इसका अंसर कौन सा सही है कहरा है कौन सा समी करण सही नहीं है क्वेश्चन ये नहीं कहरा कि कौन सा समी करण है 14 में C की बात कर रहे हैं बच्चे चलो एक बार C को भी चेक कर लेता हूं C को चेक कर लेता हूं यहाँ पर माइनस के स्थान पर भाग और भाग के स्थान पर माइनस तो यह आएगा 35 में 5 से भाग 7 बार और पिलस 8 माइनस 4 तिया बार है तो यह आएगा 8 साथ पंधर है हाँ बिल्कुल सही बात है भई बिल्कुल सही बात है बच्चे तीसरा भी सही सेकेंड और थर्ट दौनों सही है यहाँ पर कहीं न कहीं यह SSC की ही गलती है SSC की ही गलती है सही बात है यह भी गलत है अच्छा बाड़ मास में गुड़ा होती है बेटा पहले अहो क्या देखो देखो भाई साब वाओ बहुत बड़िया एक मैं तो हरिद्वार जाने कि सोचा जैहो प्रभू जैहो दर्सन तो यहाँ भगवान तो साक्षात केदार नाथ में डूड़ रहे हम तो चलाओ यहां देखाओ बचे जल्दी से सवाल का अंसर बताओ एक बार सभी प्यारे साथी एक बार बताएंगे जल्दी से इस क्वेशन का अंसर क्या है बहुत बड़िया सभी प्यारे साथी यहां पर ध्यान से देखो इस question का सही जबाब क्या हो जाएगा सभी जबाब क्या होगा सबसे ज़्यादा जो answer आ रहे हैं वो कौन कौन से आ रहे हैं बचे जल्दी से बताओ सभी प्यारे साथी देखो बहुत बढ़िया बहुत सांदर तो यहां पर A भी है B भी है C भी है D भी है माइनस और गुडा को बदल रहा है तो माइनस के स्थान पर गुडा और गुडा के स्थान पर माइनस पहली question बनेगी 11 है पिलस 6 माइनस 3 गुडा 8 में दूसरे भाग 4 बार तो 11 है पिलस 6 माइनस 3 चौक बार है 11 है 17 में से बार है गई तो 5 यानि पहला समी करण सही है पहला समी करण सही है दूसरा यहां पर माइनस गुडा बदलो गुडा के स्थान पर माइनस और माइनस के स्थान पर गुडा तो यह आएगा 7 माइनस 8 प्लस 4 में 2 से भाग 2 गोडा 6 तो यहाईगा 7 माइनस 8 प्लस 2 चे के 12 है 7 प्लस का 12 है 12 है 19 में से 8 गए तो 11 है बिल्कुल सही है 2 वाला भी सही है लेकिन question यह पूछ रहा है कि कौन सा सही नहीं है उसे नहीं में बाद जाद अच्छी लग रही है यहां पर माइनस गोडां बदलो माइनस के स्थान पर माइनस तो यहाएगा 5 गोडा 6 माइनस 3 प्लस 16 में 4 से भाग 4 बार 5 चिंग 30 माइनस 3 प्लस 4 तो यहाएगा 30 ौर 24 34 माइनस 3 तो क्या आएगा 31 और यह भी 32 अर्थाट यह भी सही है तो केवल एक ही option बचता है और वो option बचता है लाश्ट वाला option नमबर 4 जो की सवाल का सही जबाब होगा आखिर ऐसा क्यों हुआ कि option नमबर 4 सही है देहान से एक बार इसे भी चेक कर लेते हैं मैंने गुड़ा को और माइनस को बदलना है तो माइनस के स्थान पर माइनस है और माइनस के स्थान पर गुड़ा है तो यहार है 7 माइनस 2 पिलस 27 में 9 से भाग 3 बार गुड़ा कितना 4 तो 7 माइनस 2 पिलस 3 चौक 12 है 12 है 7, 19, 19 माइनस 2 बराबर 17 होना चाहिए था बट यह 18 है तो option number 4 सवाल का सही जबाब है यह समीकरण सही नहीं है यह समीकरण सही नहीं है ठीक है भाई बहुत बड़ा next अगला सवाल केरा भाईया बता दो इसका दरपन प्रतीबिम्ब क्या बनेगा सबसे पहले जो A है वो A हमें उल्टा दिखाई देगा यानी की हम कहेंगे इस प्रकार से मतलब यह हमें इस प्रकार से उल्टा दिखाई देगा आप इतनी सी बात समझ सकते हैं तो question में जब यह इधर दिखाई देगा तो पहले में दिख रहा है दूसरे में नीचे की और दिखराए गलत है यहाँ दिख रहा है यहाँ दिख रहा है उसके बाद जो यह Q बना हुआ है यह P टाइप में नजर आएगा यहाँ पर उल्टा नजर आ रहा है नीचे की और तो यह भी गलत है और तीसरे में भी इधर की और घूम रहा है तो यह भी गलत है चौथा option right है सभी प्यारे साथी बोलो देखते ही आंसर कर देते हो इसे सवाल का बहुत अच्छी बात है जो प्यारे साथी देखते ही ऐसे question का आंसर कर देते हैं बिल्कुल सही है option नंबर 4 सही जबाब बन जाएगा next question आज की class का 19 सवाल जल्दी से इस सीरीज का अंसर बता दो क्या होगा L कितने पर 12 पर, P कितने पर 16 पर, T कितने पर 20 पर, X कितने पर 24 पर द्यान देना 12 है 4, 16, 12 है 4, 20, 4, 24, 24 और 24, 28 आएगा और 28 पर आता है भी ये मत कहना कि 28 लेटर नहीं होते है 26 के बाद 27 पर A आता है और 28 पर B आता है बात आ रही है समझ में सभी प्यारे साथी बोलेंगे एक बार क्या बात समझ में आ रही है सभी प्यारे साथी एक बार बोलो क्या इतनी सी बात समझ में आई है ठीक है भाई बहुत बढ़िया बहुत सांदार बहुत बढ़िया नीचे करो कमेंट क्या था ये कमेंट अभी तुम दिखा रहे थे ढूड़ो इतने हैं सही है भाई तो बी से अंसर सुरू होगा मतलब ऑप्सन नमबर दो राइट हो जाएगा गुरुजी मैं आपसे पूरी थोरी यूपीपी का कर डाली हूँ आप 2021 में यूटूब पर कर आए थे मैं उसे कुछ दिन पहले कम्प्लीट कर ली हूँ बट अच् रिजनिंग आती है मुझे सार बहुत बढ़िया बहुत अच्छी वात है भाई हम भी तो यही चाहते हैं कि आपको समझ में आई हम ये थोड़ी ना चाहे के पढ़ाएंगे कि आपको समझ में आई हम भी जी लिए तो महनत करते हैं कि आपको समझ में आ जाए ठीक है next question पर सवाल करें संख्याओं के विसम सम्हूं का चैन करें select the odd set of numbers question का कहने का मतलब है कि कौन सा ऐसा option है जो सबसे अलग है एक बार बीच वाली संख्या को ध्यान से समझना 545 है इससे पिछली संख्या इससे 5 जादा है 550 और उससे अगली संख्या इससे 5 कम है 540 यहां जो 400 संख्य का है 400 में 5 जोड़ दो 405 और 400 में से 5 घटा दो तो 300 पिचान 690 की बात करूं तो यहां पर यहां पर पांच का डिफरेंस होके आप 600 पिचान होना चाहिए था यह तो 700 है तो तीसरा option राइट है क्योंकि यहां भी 615 से 5 घटा होगे 620 आगे 6 जोड़ोगे 620 और 6 घटा होग यहां पर 540, 45, 55 का अंतर हैं तीनों में 395 में 400, 45, 55 का अंतर है 610, 615, 620, 55 का अंतर है 680, 690 बट 690 से 705 का अंतर नहीं है दिसकॉल्ड इस 10 का अंतर है मतलब next अगला सवाल 21 सवाल सवाल कहराई कि भीया कौन से चिन्नों को लगा दू ताकि समी करण सैट हो जाए बताओ जल्दी से समी करण सही हो जाए एक बार जल्दी से बताओ कौन कौन से कौन कौन से चिन्नों को यहाँ पर लगा दूँ ताकि मेरा समी करण एक दम सही हो जाए देखाओ बचे जल्दी से बताओ एक बार कौन सा लगा दूँ बहुत बढ़िया सब ही प्यारे साथ ही बोलेंगे तो सबसे पहले चौथे उप्सन से चेक करो बचे सबसे लाश्ट से ही चेक कर लेते हैं आप एक बार समझ ले न सही है? बहुत बढ़िया सर आप बहुत अच्छे से समझाते हैं मैं हाउस वाइप हूँ और आपकी help से reasoning कर पा रही हो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया मनू रहे को बाई एक चीज हमेशा मेरे मन में होती है जब मैं आपको पढ़ा रहा होता हूँ ना तो मैं speed से क्यों नहीं पढ़ाता है? क्योंकि कि मेरे दिमाग में हर चीज हमेसा एक चीज घुमती है कि भई मैं आया इस्पीड से पढ़ा के चला गया और मुझे कही ना कहीं यह पता होता है कि इस क्लास में वह बहने भी क्लास देख रही होती है जिनको पढ़ने के लिए बहुत कम टाइम मिलता है यह एक्च्वल में होत तो फिर दो-तीन बार खुझ से प्रैक्टिस कर लेगा प्यारे साथी एक तो वह बच्चा है जिसे पांच-छे बार एक क्लास का ही मौका मिल जाता है उसे बार-बार पढ़ने का बार-बार उस पर प्रैक्टिस करने लेकिन हमारी वह बहने जो जैसे तैसे टाइम निकालके पहली बार ही क्लास करती है और बाकी तो उनके पास जो हमारी बहने हैं उनके पास टाइम ही नहीं मिल पाता उनको कि इससे जदा वो क्लास कर भी पाएं तो इसका मतलब ये है कि हर हाल में हर हाल में उनको ये जो पहला वाला पॉइंट है यहीं पर बात समझ में आनी चाहिए आगे उनको बढ़ना नहीं है, क्योंकि प्यारे साथी, मतलब बढ़ना वो चाहे तो भी उनके पास इतना समय नहीं होता है, इसलिए मेरा मानना यह है कि मैं आपको चीजें यहीं पर समझा दूँ, यहां तक ना ले जाओं तो ज्यादा बेस्ट है, बात आ रही है समझ में, यही कोशिस होती है, कि मैं आपको पहले ही पॉइंट पर सारी चीजें समझा कर चलू, ठीक है, डी आंसर सबका लगबगा चुका है, कह रहा है कि भाग पिलस माइनस बराबर, डी का मतलब है कि जैसे चार इस्टार हैं, एक, दो, तीन, चार है ना, तो इनके नंबरिंग य पहला दूसरा तीसरा चौथा, तो यह करा है, पहला भाग दूसरा प्लस तीसरा माइनस चौथा बराबर, तो भाग प्लस माइनस बराबर, बाग प्लस माइनस बराबर, ऐसे रखना है, पच्चिस में पांच से भाग दिया तो पांच बार, पिलस कितना दस, माइनस कितना दो बराबर कितना तेर है दस और पांच पंदर है माइनस दो कर दो तो तेर ही आएगा सब को पता है option number 4 सही जबाब है ठीक है अगले सवाल पर बढ़ो आज की class का ये अगला question है दिहान पूरवक समझना कि इसका जबाब क्या है जो ये आकरती आप लोग देख पा रहे हैं य ये वाली आकरती है ये आकरती आपको इनमे से किस option के अंदर दिखाई दे रही है तो प्यारे साती ध्यान पूरवक समझो सबसे पहले अगर इस सीधी रेखा की बात करूँ तो सीधी रेखा तो ऐसा कोई option ही नहीं है जिसमें ना हो प्रतेक option में सीधी रेखा है सीधी रेखा की option आधार पे गलत नहीं कर सकता किसी को फिर यहां बीचे में से यह line कहां गई है वो देखो बीच में से लाइन कहां गई है तो प्यारे साथी यहां पर ऐसे कोई लाइन नहीं गई है लेकिन वो नीचे गई है नीचे से मतलब नहीं है क्योंकि आकरती को घुमाने की अनुमती नहीं है रोटेट नहीं करना है अगर यहां से यह लाइन उपर की और गई है तो यहां से मुझे उपर की औरी चाहिए ऐसे मत समझ लेना कि कोई बात ना भीया जी यहां उपर है यहां नीचे से काम चला ले क्योंकि उसने बोला आकरती को घुमाने की अनुमती नहीं है रोटेट नहीं करनी है इसलिए कहूंगा कि पहला option गलत है दूसरे में यहां उपर गई है लेकिन वो यहां से गई है जबकि वो इस point से यहां जानी चाहिए थी तो यह भी गलत है प्यारे साथी चौथे में भी नहीं है तो यह भी गलत है इसका मतलब तीसरे में समझो यहां से सीधी लाइन, यह रोटेट यहां से हुई, वो जो तिरची लाइन है वो यहां पर आ रही है, यहां से अगर मैं बात करूँ प्यारे साथी तो यह लाइन जा रही है, अब मिला कर देख लो मैंने जहां जहां पैन घुमाया है, क्या यही डाइग्राम बन रहा है, मु सबसे पहले आप लोग एक बात बताओ यह जो 687 है इसका और 612 का डिफरेंस कितना है तो साथ में से दो गई पांच आठ में से एक गई साथ पिचात्तर का अंतर है यहाँ 621 में से 546 घटा के देखू 11 में से 6 गई 5 11 में से 4 गई 7 यह भी 75 का अंतर है तो यहाँ पर 713 में से 75 घटा दो तो 13 में से 5 गई 8 10 में 7 गई 3 और यह 638 बनेगा पहला ही ऑप्सन राइट है टोटल डिफरेंस के आधार पर यह question solve हो रहा है इससे जदा इस question में कुछ भी सोचने विचारने की आवश्यक्ता दोस्तों नहीं है ठीक है कोई भी आवश्यक्ता नहीं है आज की class का अगला सवाल देखो दिहान से क्या है दिहान से समझो इस question को कि इसका मामला क्या होगा और प्यारे साथी यह जो question आप लोगों के सामने जो question बोर्ड पर है एक बार दिहान पूरवक समझना कि यह question क्या है अब दिहान पूरवक मेरी बात समझों यहाँ triangle सबसे देखो आकरती यहाँ पर चल रही है आजाओ भई दिखाना यहाँ पर क्या कह रहा है पहले यह आकरती है फिर यह है फिर यह है अब question mark पर क्या आएगा तो सबसे पहले यहाँ जो triangle है वो सबसे उपर है अगले step में triangle आने के लिए कोई भी इस्थान नहीं था यहाँ पर triangle उपर है यहाँ triangle नीचे है यानि बिल्कुल just नीचे आया यहाँ से एक step उपर गया तो triangle यहाँ आया अब एक step triangle उपर जाएगा तो triangle सबसे उपर जाएगा triangle सबसे उपर जाएगा लेकिन पहले option में triangle सबसे उपर नहीं ह दूसरे में ट्राइंगल उपर है तीसरे में ट्राइंगल उपर है चौथे में ट्राइंगल सबसे उपर नहीं है बचे आगे की बातें समझेंगे अब यहां मैंने ट्राइंगल के ही आधार पर दो आपसन गलत कर दिये है मैंने कहा यहां पर जो यह वर्ग है क्या यह चायांकित है आप कहेंगे हाँ जी यह वर्ग चायांकित है यानि कि अंदर से चायांकित है और अगला वर्ग चायांकित नहीं है उससे अगला वर्ग चायांकित है और उससे अगला वर्ग चायांकित नहीं होगा उससे अगला व राइट आंसर है क्या बोलेंगे आप्सन नंबर दो राइट आंसर है आज की क्लास का अगला सवाई सवाल करा है A add the rate B का रथ है A B का पती है A and B का रथ है A B का पिता है A hedge B का रथ है कि B A का पुत्र है तो यदि K L and M add the rate N has P का इसमें से solution बताना है कि तो मुझे एक बात बताओ क्याले K hedge L है hedge कहा है किरा A hedge B का रथ है B A का पुत्र है तो ये L K का पुत्र हो जाएगा L पुत्र है तो पिलस है L किस का पुत्र है K का पुत्र है किरा L and M A and B का रथ है AB का पिता है तो LM का पिता है L पिता है तो पिलस किस का पिता है M का बात आई है समझ में और आगे question किरा M at the rate A at the rate AB का पती है M N का पती है M पती है तो पिलस है किस का पती है N का पती है तो N इसकी कौन हो गई पत्नी हो गई N hedge P hedge कहा है A hedge बी का अर्थ है बी एका पुत्र है तो बच्चे एन एक मिनट ए है जबी का अर्थ है बी एका पुत्र है नि बाद वाला पुत्र है तो पी एन का पुत्र होगा पी को नीचे लिग दो पी पुत्र है तो प्लस हो गया question कह रहा है कि PK से किस प्रकार संबंदित है कह रहा है कि PK से किस प्रकार संबंदित है द्यान पूरवक समझना PK से किस प्रकार यानि PK का कौन है तो ये इसका बेटा और ये बेटे का बेटा यानि K का बेटा L, L का बेटा M बेटे का बेटा कौन है पोता और ये M का भी पोता यानि पोते का भी पोता बोलो एक बार क्या बनेगा सबी लोग थमसब करो और बताओ जल्दी से किस किस ने सही किया है पोते का भी पोता है पोते का भी पोता कौन होगा पर पोता आंसर आएगा option number 2 सब्धी प्यारे सती बताओं बात समझ में आई है comment section में स्कोर जरूर बता देना एक homework है उसका answer बता देना और class में सब्ही प्यारे सती copy pen लेकर बैठा करो ताकि पता चल पाई कि आपका score कितना कितना है जाते जाते जिन्होंने like नहीं किया है अब तक जो लोग यह बैठे रह क्या है एक बाल लाइक करके बहुत बढ़िया तरीके से करते रहो प्रैक्टिस करते रहो कल फिर से मिलेंगे आप से आपकी निर्धारिच समय तीन बजे तब तक के लिए जय हिंत जय भारत बाइब है